नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है 2022 के लिए बजट पेश किया जा चुका है। हमारे देश की वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने इस बजट को संसद में पेश किया है। बजट से जुड़ी हुई कुछ खास खबरें हम आपको बेहद सरल शब्दों में समझा रहे हैं। एक आम आदमी जो इनकम टैक्स देता है उसके लिए कोई भी विशेष नए परिवर्तन नहीं हुए हैं। जैसे कि जैसे हम पिछले वर्षों से टैक्स देते चले आ रहे हैं, उसी स्लैब के आधार पर हर एक आम आदमी को अपनी इनकम के अनुसार टैक्स देना है। पाँच लाख तक की इनकम पर जैसे पहले टैक्स बिल्कुल नहीं लगता था, वैसे ही अभी भी नहीं लगेगा। खास बात यह है कि आरबीआई ने जो डिजिटल करेंसी है क्रिप्टो, उसके लिए एक महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिए हैं। अब जो है क्रिप्टो करेंसी से होने वाली आय पर प्रति व्यक्ति तीस प्रतिशत टैक्स लगेगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आरबीआई खुद ब्लॉकचेन और अन्य टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए इसी साल आरबीआई का भी डिजिटल रुपया जारी करेगा। खास बात यह है कि इससे इकोनॉमी को बहुत अधिक बढ़ावा मिलने की गुंजाइशें हैं। क्रिप्टो करेंसी से जो आय होने वाली है उस पर तीस परसेंट टैक्स लगने के साथ साथ वर्चुअल डिजिटल असेट्स के टैक्सेशन में और बदलाव भी किए गए हैं। किसी भी ऐसी प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र पर भी तीस परसेंट टैक्स लगेगा, कोई छूट नहीं मिलेगी। कारपोरेट टैक्स को अठारह प्रतिशत से घटाकर पंद्रह परसेंट कर दिया गया है। क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए सावरेन ग्रीन बॉन्ड्स जो है वो जारी किए जाएँगे। इससे मिलने वाली जो रकम होगी उन्हें ऐसे प्रोजेक्ट्स में लगाया जाएगा जिससे कि कार्बन उत्सर्जन में कमी होगी, यानी वो सारे प्रोजेक्ट जो कार्बन उत्सर्जन को रोकते हैं उन्हें इस बॉन्ड्स की रकम मिलेगी। और हमेशा की तरह ही यही कहा गया है कि कोशिश की जाएगी कि साठ लाख नए रोज़गारों का अवसर जो है वो पैदा किए जाएँगे। गरीब लोगों के लिए अस्सी लाख के आसपास घरों की निर्माण की जो है घोषणा की गई है। इसके लिए अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए का बजट भी सैंक्शन किया गया है। 2022 और 23 में ई पासपोर्ट्स भी जारी किए जाएँगे, जिनमें विशेष तरह की चिप लगी होगी ताकि आपको जो है दूसरे कंट्री में यात्रा करने में सहूलियत हो। डाकघरों से एटीएम भी मिलेंगे। खास बात यह है कि सरकार ने इस चीज़ को मान्य किया है कि जो डिजिटल क्रांति आई है उसे रोकना नामुमकिन है, इसीलिए व्यावसायिक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा। एक डिजिटल यूनिवर्सिटी की स्थापना भी की जाएगी। सभी तरह के देश के दस्तावेजों का डिजिटल डिजिटलीकरण भी होगा। खेती के जितनी भी ज़मीन है उन सभी के दस्तावेजों को भी डिजिटल वे में लाया जाएगा। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि जैसे हम अपने घर का बजट चलाते हैं, ठीक उसी तरह जो हमारे देश के केंद्रीय मंत्रिमंडल होता है वो और वित्त मंत्री सभी मिलकर देश का बजट तय करते हैं, किस मद पर, किस जगह, किन चीज़ों पर कितना पैसा खर्च करना है, क्या चीज़ें सस्ती रहेंगी, क्या चीज़ें महंगी रहेंगी, इन सब की जानकारी भी बजट में दी जाती है।
खास बात यह है कि वित्त मंत्री ने इस बार के बजट में स्टील पर भी इंपोर्ट ड्यूटी घटाने का ऐलान किया है। डेफिनेटली इसका प्रभाव ये पड़ेगा कि स्टील से बने हुए किचन से जुड़े हुए सारे जो भी प्रोडक्ट होते हैं वो सस्ते हो जाएँगे। चमड़े का सामान, कपड़ा, विदेश से आने वाली मशीनें, जूते, चप्पल, मोबाइल फ़ोन और चार्जर भी अब सस्ता होगा। 2023 में जो भी लोग अपना नया स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं उन्हें सरकार ने विशेष रियायतें दी हैं, यानी टैक्स में उनको छूट मिलेगी। जिस तरह पिछले दो सालों से कोरोना महामारी से लोग लड़ते लड़ते मानसिक रूप से थक गए हैं, ऐसे में सरकार ने हेल्थ प्रोग्राम को भी लॉन्च करने का ऐलान किया है। लोगों की मानसिक दशा सुधारने के लिए मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित एक कार्यक्रम भी लॉन्च किए जाने वाला है। जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको बताया है कि वर्चुअल या क्रिप्टो करेंसी में जो निवेश कर रहे हैं उनके ऊपर तीस प्रतिशत टैक्स लगेगा, लेकिन इसका पैटर्न इस तरह से रहेगा कि यदि आप किसी को डिजिटल या क्रिप्टो असेट में गिफ्ट के रूप में देते हैं करेंसी को, तो आपको तीस तीस परसेंट टैक्स देना होगा। अगर आपके निवेश में घाटा होता है या कोई नुकसान होता है तो गवर्नमेंट उसके लिए जिम्मेदार नहीं होगी। खास बात यह है कि हमारी वित्त मंत्री का कहना है कि इस बजट से भारत को अगले 25 साल की बुनियादी राहतें मिलने वाली है। इससे आर्थिक जो ग्रोथ है हमारी वो नाइन पॉइंट टू बने रहने की उम्मीद है। विकास की जो दर है दूसरी बड़ी सभी अर्थव्यवस्थाओं से ज़्यादा बने रहने की उम्मीद है।